Accounting No Problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ RT Teleprank की इस वीडियो सीरीज के आज के अध्याय में हम आपको बताएंगे Stock Groups के साथ Stock Items के रिपोर्ट कैसे देखते हैं इसके पहले वाली वीडियो में आपने देखा कि Stock Items के रिपोर्ट किस तरह से देखी जाती है आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि यदि आप Stock Groups के साथ Stock Items के रिपोर्ट देखना चाहते हैं तो वो कैसे देख सकते हैं यदि आप Stock Items के साथ Transactions रिकॉर्ड करते हैं तो इसके पहले वाली और ये वाली वीडियो आपके लिए बहुत उपयोगी है इन्हें ज़रूर देखें ये वीडियो आपको सफल अकाउंटेंट या सफल व्यवसाई बनाने में बहुत मदद करेंगी इनकी सहायता से आप अपने Stock के बारे में पूरी जानकारी रख पाएंगी आपको ध्यान होगा कि हमने Stock Items बनाने के पहले Stock Groups बनाए थे और फिर उन Stock Groups के अंतरगत Stock Items बनाए थे इसी के साथ हमने आपको Stock Group Creation वाली वीडियो में ये भी बताया था कि Stock Group क्यों बनाए जाते हैं इस वीडियो में हम आपको जिस रिपोर्ट के बारे में समझा रही हैं उससे Stock Groups की उपियोगिता भी आपको स्पष्ट हो जाएगी आज हम जो रिपोर्ट समझाने जा रहे हैं ये हमें टैली में तीन जगर मिलती है पहला तो Gateway of Tally पर रिपोर्ट के अंतरगत आप Stock समरी देख सकते हैं दूसरा डिस्प्लेय More Reports के लिए D प्रेस करें अब Inventory Books के लिए I प्रेस करें यह देखिए यहां पर यह Stock Group समरी के नाम से है और तीसरा Go To के लिए Alter और G प्रेस करें देखिए यहां पर भी Stock समरी दिखाई पढ़ रही है हम Stock समरी के लिए S प्रेस कर रहे हैं देखिए यहां पर Stock समरी आगई है इसमें right side में सबसे उपर company का नाम दिखाई दे रहा है और उसके नीचे period दिखाई पड़ रहा है इसके बाद particular में हमारी company में जितने भी primary यानि मुख्य stock groups बने हैं उन सभी के नाम दिखाई पड़ रहे हैं और left side में उन सभी stock groups या उनके subgroups में जितनी भी stock items बने हुए हैं उनके total closing balance की quantity, rate और value दिखाई पड़ रही है इस report से हमें आसानी से ये पता चल रहा है कि अभी हमारे पास किस तरह के कितनी products हैं जैसे अभी हमारे पास खुल 5 ACs, 5 laptops, 46 TVs और 3 washing machines हैं अब यदि आप ये देखना चाहते हैं कि इन groups के अंतरगत कौन कौन से subgroups हैं ये ये भी कह सकते हैं कि कौन सी company के कितने कितने products हैं तो यहाँ arrow के निशान पर click करें अब detail पर click करें या फिर alter और F5 press करें ये देखें सभी products की group और subgroup की समरी आ रही है और जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारे पास कौन कौन सी company के कितने कितने TV हैं और सभी मिलाकर कुल कितने TV हैं ये सब यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है यदि आप सभी stock groups में बने हुए stock items एक साथ देखना चाहते हैं तो उसके लिए यहां stock item wise पर click करें या F5 press करें देखें ऐसा करते ही सभी stock items के नाम और उनके closing balance दिखाई पड़ रहे हैं हम वापस F5 press करके पहले वाली स्थिति में आ जाते हैं अब यदि आप सभी main groups, subgroups और stock items को detail के साथ देखना चाहते हैं तो उसके लिए F12 press करके कुछ configuration करना होगा हम F12 press कर रहे हैं configuration menu में अनिक options दिखाई पड़ रहे हैं इनी ध्यान से पढ़ें और उसके बाद अच्छे से सीखने समझने के लिए इन options में से एक एक को yes या no करके और जिन options में सब options हैं उनमें से भी एक एक को select करके try करना चाहिए ऐसा करने से आपको ये पता चलेगा कि कौन से option का report पर क्या प्रभाव पढ़ रहा है चले इन में से अभी के लिए हम आपको कुछ महतुपून options बता देते हैं यदि हम show opening balance को yes कर देते हैं तो हमें stock item का opening balance एक नए column में दिखाई देगा यदि हम show goods inverts को yes कर देते हैं तो जितना भी माल आया होगा वो inverts नाम के नए column में दिखाई देगा यदि show goods outwards को yes कर देते हैं तो जितना भी माल गया होगा वो outwards के नाम से एक नए column में दिखाई देगा हम इन तीनों को yes कर रहे हैं आगे बढ़ते हैं इस option को हम यसी रहने देंगे इससे यह होगा कि ऐसे सभी stock items की report भी दिखाई देगी जिनके quantity अभी जीरो है यानि वो stock item हमारे stock में नहीं होंगे तो भी वो report में दिखाई देंगे enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे यहां आप type of grouping देख रहे हैं इस option में दो सब options दिखाई दे रहे हैं एक है stock group wise और दूसरा है stock item wise यदि stock को group wise देखना है तो पहला वाला option सिलेक कर लें और यदि stock को items के अनुसार देखना है तो दूसरे वाले option को सिलेक कर लें हम stock group wise option को ही selected रहने दे रहे हैं अगला option है format of report हम report को विस्तरत रूप में देखना चाहते हैं इसलिए यहां पर detailed ही रहने देंगे इसके बाद है expand all levels in detailed format इसका मतलब है कि सभी levels को detailed format में expand कर दें यानि सभी इस तर को विस्तरत रूप में दिखाएं हम इसे yes कर रहे हैं अभी हमने जिन भी options में बदलाव किये हैं उन्हें save करने के लिए control के साथ A प्रेस करेंगे देखे सभी main groups, subgroups और stock items के साथ उनके opening balance, inwards, outwards और closing balance एक ही इस्थान पर दिखाई पड़ रहे हैं अब यदि आप यहां दिखाई पड़ रहे stock items में से किसी एक stock item की पूरी details देखना चाहते हैं जैसा कि हमने पिछली वीडियो में stock items के report में दिखाया था, तो उस stock के नाम पर जाकर enter press करें देखें, stock item की monthly report आ रही है और यहां आप stock item का नाम भी देख सकते हैं यदि आप quarterly या daily report देखना चाहते हैं, तो F6 के सामने दिखाई दे रहे, arrow के निशान पर click करें और अपने आवश्रक्ता के अनुसार quarterly या daily सेलेक करें यदि आप यहीं से किसी और stock item की report देखना चाहते हैं, तो F4 प्रेस करें और जिस भी stock item की report देखना चाहते हैं, उसे सेलेक करें यह देखिए दूसरे stock item की report आ गई है, इसमें नीचे की और महिनों के हिसाब से columns दिखाई पड़ रहे हैं, जिसमें लाल कलर वाले purchase के लिए और नीले कलर वाले cells के लिए हैं, इन्हें देखकर आप किसी भी महिने में purchase और cell का comparison कर सकते हैं, अब यह comparison आप कैसे कर सकते हैं, इस बारे में थोड़ा सा बता देते हैं, आप मई महा के लिए जो दो columns देख रहे हैं, उनमें से लाल वाला बड़ा और नीला वाला लाल वाली से छोटा है, इसक के दोनों columns बराबर हैं, मतलब जून में purchase और cell दोनों बराबर हुई हैं, इसी तरह से आप सभी महा का comparison कर सकते हैं, यदि आप किसी महा के report देखना चाहते हैं, जैसे कि हम मई महा के report देखना चाहते हैं, तो उस पर जाकर enter press करेंगे, यह देखे मई महीने की report आ गई है, यह यहाँ यदि आप देखना चाहते हैं कि हमें किसी sell bill में बेचे गए items पर कितना gross profit हुआ है, तो यहाँ show profit जिसकी shortcut F7 है, press करें, देखिए sell bills के आगे जो माल बेचा गया है, उसका लागत मुल्य, उस माल पर जो gross profit हुआ है वो और उसका प्रतिशत दिखाई पढ़ रहा है, आए अब आपको दूसरा तरीका भी बता देते हैं, अभी हम gateway of telly पर हैं, display more reports के लिए D press करें, अब inventory books के लिए I press करें, और stock group summary के लिए S press करें, यदि आप सभी primary groups की stock summary देखना चाहते हैं, तो primary select करें, और यदि किसी एक group की stock summary देखना चाहते हैं, तो उसे select करें, हम TV select कर हैं, अब alter और F5 press करें, देखे right side में उपर हमारे दोरा select किये गए group का नाम आ रहा है, और particular में सभी subgroups के नाम और उनके अंतरगेद बने stock items के नाम और उनका closing balance आ रहे हैं, यदि आप जाहें तो यहाँ भी F12 press करके configuration कर सकते हैं, देखें, यहाँ पर सभी TVs की बहुत ही spust report दिखाई पड़ रही है, अब जो अगला option हम समझाने जा रहे हैं, उसकी साहता से आप किसी भी दो या दो से अधिक stock items का किसे भी निश्यत अवधी का comparison कर सकते हैं, उसके लिए पहले आपको वो item select करना होगा, जिससे आप दूसर item का comparison करना चाहते हैं, हम Onida TV 20 inches पर जाकर enter press कर रहे हैं, यह देखें, Onida TV 20 inches की report आ रही है, अब new column के लिए alter और C पर press करेंगे, यदि आप from और 2 को blank छोड़ देते हैं, तो यह शुरुआत से लेकर जहां तक आपने काम किया होगा, वहां तक की report आएगी, और यदि आपको इ निश्यत अवधी चाहते हैं, तो वो from और to में टाइप करें, हम एक मई से 31 अगस्त टाइप कर रहे हैं, यहां हम name of item में Onida TV 20 inches ही रहने दे रहे हैं, अब enter press करते हुए आगे बढ़ेंगे, देखें यहां पर पहली report by default आ रही है, जिसमें company के शुरुआत से आखरी transaction की तारिक तक की report है, हम keyboard के right arrow को प्रेस कर रहे हैं, यह देखें, दूसरी report उस period की है, जो हमने select किया था, और यह दोनों report Onida TV 20 inches की है, अब हमें alter और C प्रेस करके दूसरा item सेलेक करना होगा, यहां हम फिर से तारिक एक मई से 31 अगस्त टाइप कर रहे हैं, और item में sony TV 20 inches ले रहे हैं, अब enter प्रेस करेंगे, देखें, हमारे बास एक report और आ गई है, जो की हमारे द्वारा select किये गए period की sony TV 20 inches की है, अब हम keyboard के left और right arrow की सहायता से, एक दूसरे item की खरीदी बिकरी का आपस में comparison कर सकते हैं, यदे आप किसी report को हटाना चाहते हैं, तो उस पर जाकर alter और depress करेंगे, मार लेजे, यहां से हम by default वाली report हटाना चाहते हैं, तो उस पर जाकर alter और depress करेंगे, यह देखें, column delete हो गया है, अब यदे आप इस comparison में एक item और लेना चाहते हैं, तो alter और c press करें, अब पहले की ही तरह एक नया item select करें, हम LG TV 20 inches select कर रहे हैं, देखें, अब हमारे पास comparison के लिए 3 items हैं, यदे आप किसी column में कुछ changes करना चाहते हैं, तो उस पर जाकर alter और a press करें, हम Sony TV 20 inches पर जाकर alter और a press कर रहे हैं, और यहां Sony TV 20 inches के स्थान पर गोद्रेज AC 1 ton select कर रहे हैं, देखें, Sony TV 20 inches के स्थान पर गोद्रेज AC 1 ton की रिपोर्ट आ गई है, अब हम फिर से पहले वाली City में चलते हैं, अब समझते हैं Auto column option को, उसके लिए alter और a press करें, यहां Auto column में column details में से अपनी अवशक्ता के अनुसार जो भी आप चाहें select कर सकते हैं, हम समझने के लिए monthly select कर रहे हैं, देखें, यहां सभी stock items की 12 महा की monthly summary आ रही है, इन्हें आप keyboard पर right arrow key या left arrow key की सायथा से देख सकते हैं, और आपस में सभी महा का एक दूसरे से comparison कर सकते हैं, इस वीडियो में हमने आपको stock groups के साथ stock items की report देखना बताया, इसके बाद वाली वीडियो में आपने अभी तक टेली प्राइम में जो भी सीखा है हम उसका एक test लेंगे, test के साथ यह वीडियो में आपको कई नई जानकारियां भी देंगे, आपके बांवे, आपके बांवे, यह एक कर देंगे,